नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। खबर पीटीआई अध्यापकों से संबंधित, मौत के मुंह में जा रहे बर्खास्त पीटीआई, मौन है सरकार। महज 20 दिन के अंदर आंदोलन के दौरान दो पीटीआई की मौत, एक पीटीआई की बेटी ने की आत्महत्या। क्या है पूरी अपडेट? पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर तो बनता है। तो समाचार क्यारी की तरफ से ये खबर आपको दी जा रही है। हरियाणा में बर्खास्त किए गए उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई अध्यापकों की जिंदगी एक एक करके मौत के हवाले हो रही है। महज 20 दिनों के अंदर आंदोलन के दौरान जहां दो पीटीआई की मौत हो गई, वहीं एक पीटीआई की बेटी ने आर्थिक तंगी से त्रस्त होकर मौत को गले लगा लिया। इस अवधि के दौरान यमुनानगर के एक पीटीआई की मौत होने के साथ पिछले 29 अक्टूबर को बड़ौदा के बुटाना में आयोजित मुख्यमंत्री की रैली में समायोजन की घोषणा सुनने के लिए पहुंचे पीटीआई रणवीर सिंह की वहां से लौटते समय रास्ते में दुर्घटना में मौत हो गई। पीटीआई रणबीर सिंह मुख्यमंत्री की रैली में इसलिए गए थे कि मुख्यमंत्री द्वारा 15 दिनों के अंदर समायोजन करने के संबंध में दिए गए आश्वासन की अवधि पूरी हो चुकी थी, लेकिन रणबीर सिंह को वहां इस संबंध में कुछ सुनने को नहीं मिला और उनकी जिंदगी भी चली गई। उधर करीब 20 दिन पूर्व रोहतक के पीटीआई नरेश की बेटी ने आर्थिक तंगी से त्रस्त होकर आत्महत्या कर ली। इसके अलावा अब तक करीब दो दर्जन से अधिक महिला पीटीआई विधवा हो चुकी हैं और वह सिलसिला लगातार जारी है। वही नौकरी छूटने के कारण कई महिला पीटीआई को उनके पतियों ने तलाक तक दे दिया है। इतनी भयानक स्थिति के बावजूद पीटीआई टीचर्स की पीड़ा को सुनने वाला कोई नहीं। लंबे समय से समायोजन की मांग को लेकर पीटीआई आंदोलन चला रहे हैं। पूरे प्रदेश में यह आंदोलन चरम पर था, लेकिन अध्यापक अचानक 6 अक्टूबर को मुख्यमंत्री ने उनके आश्वासन को यह कहकर बंद करा दिया कि सरकार 15 दिनों के अंदर सभी पीटीआई को समायोजित करेगी। मुख्यमंत्री द्वारा दिए गए आश्वासन के बाद 15 दिन क्या 25 दिन का समय बीत गया, लेकिन अभी तक सरकार ने उनके लिए कुछ भी नहीं किया। पीटीआई को मुख्यमंत्री द्वारा आश्वासन देकर उनके आंदोलन को बंद कराने के बाद तुरंत ही विपक्ष ने हमला बोला और कहा कि एक बार और मुख्यमंत्री मनोहर लाल पीटीआई टीचर्स को धोखा देने का काम कर रहे हैं। 15 दिनों के अंदर पीटीआई के लिए मुख्यमंत्री कुछ भी नहीं करने वाले। विपक्ष ने कहा कि मुख्यमंत्री ने बड़ौदा उपचुनाव को देखते हुए पीटीआई टीचर को ठोक कर सुलाने का काम किया है। सरकार उन्हें न्याय दिलाने से किनारा लगातार कर रही है। विपक्ष का यह दावा साबित हो गया है। बल्कि बर्खास्त पीटीआई टीचर एसोसिएशन का आरोप है कि मुख्यमंत्री ने पीटीआई को आश्वासन देकर धोखा देने का काम किया। उनका कहना है कि हमें आंदोलन भी करने से रोका गया तो समायोजन भी नहीं हुआ। तो इस बीच सरकार द्वारा पीटीआई टीचर्स को आउटसोर्स टू की बजाय आउटसोर्स वन के तहत काफ़ी कम वेतनमान पर रखने की पेशकश की जा रही है, जिन पर पीटीआई टीचर्स ने नियमित तौर पर उच्च सैलरी प्राप्त की और उनका गुजारा एक तिहाई सैलरी पाकर कैसे होगा। एसोसिएशन द्वारा मांग की जा रही है कि सरकार शीघ्र पीटीआई टीचर को आउटसोर्सिंग आउटसोर्सिंग टू के तहत समायोजित करे, अन्यथा अब सड़क से संसद का संघर्ष जारी रहेगा। तो साथियों, यदि चैनल द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब यहीं कर देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। मुख्यमंत्री ने एडजस्ट करने का दिया था आश्वासन, लेकिन नहीं कर पाए अपना वादा पूरा। मामला ये था कि 11 सितंबर 2012 को हाई कोर्ट के जस्टिस एजी मसीह ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा के शासनकाल में भर्ती उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई शिक्षकों की नियुक्तियों को रद्द कर दिया था। कोर्ट ने इस मसले में दायर एक साथ अड़सठ याचिकाकर्ताओं पर सुनवाई के बाद फैसला सुनाया था। इसके बाद इतने लंबे समय से पीटीआई अपनी नौकरी की बहाली के लिए चरणबद्ध तरीके से आंदोलन चला रहे हैं। तब आंदोलन को और लंबे काफ़ी नुकसान के बाद हरियाणा सरकार ने न्याय की तरफ कदम बढ़ाया तो उसमें भी अन्याय की बू आ रही है। अपने आश्वासन को पूरा करे मुख्यमंत्री, ये कहना है बनीता यादव का। बर्खास्त पीटीआई टीचर एसोसिएशन हरियाणा की राज्य प्रधान बबीता यादव ने बनीता यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री ने 6 अक्टूबर को आश्वासन दिया था कि 15 दिनों के अंदर सभी पीटीआई टीचर्स को समायोजित कर दिया जाएगा, लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ। इस बीच हमारे पीटीआई साथियों की एक एक करके मौत हो रही है और बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। बनीता यादव ने कहा कि सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है कि सरकार समायोजन के नाम पर काफी कम वेतनमान पर दैनिक वेतनभोगी के रूप में पीटीआई टीचर्स को समायोजित करने की अंदरखाने योजना बना रही है। आंदोलन के दौरान जिन पीटीआई की मौत है हुई है, उनके परिवार वालों को सहायता भी प्रदान नहीं की जा रही। बनीता यादव ने मांग रखी कि सरकार सभी बर्खास्त पीटीआई टीचर्स को आउटसोर्सिंग टू के तहत समायोजित करके जिन बर्खास्त पीटीआई साथियों की मौत हुई है उनके परिवार को पर्याप्त मुआवजा प्रदान करें ताकि उनके बच्चों को मिल सके भरण पोषण की सुविधा। तो साथियों, ये थी आज की पीटीआई शिक्षकों से संबंधित लेटेस्ट अपडेट। इसी तरह की अपडेट जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर दबा के करना ताकि पीटीआई शिक्षकों की बहाली का कोई नया रास्ता निकाला जा सके, सरकार पर दबाव बनाया जा सके। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद साथियों, नमस्कार।